दोस्तों आप फ़ोन कितना भी बढ़िया ले लो, लेकिन उस फ़ोन में network problem या internet स्लो स्पीड से काम करे फिर दिमाग का दही हो ही जाता है। लेकिन अगर आप इस वीडियो पे क्लिक करके अपने vi sim का internet speed फास्ट करने आए हो तो बिल्कुल सही किया आपने। अब इस वीडियो को देखते देखते तो आपका vi का सिम का जो internet वो फास्ट तो नहीं हो जाएगा, लेकिन अगर आपको जो मैं सेटिंग्स बताता हूँ उसको अपने vi के सिम पे करते हो तो आपका vi का सिम पे जो internet वो रॉकेट की तरह चलेगा। क्योंकि आज मैं लेके आया हूँ फुल एक्सपेरिमेंट करके vi का new apn settings. तो चलिए आज vi के सिम पे internet को फास्ट कर ही लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस vi apn settings को करने के लिए सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में सिम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपको अपने vi sim को सिलेक्ट करना है। हो सकता है आपके पास वोडाफोन या तो आइडिया दोनों होगा, उसमें से कोई भी होगा तो आपका vi हो गया, क्योंकि vi जो है वोडाफोन और आइडिया मिला करके ही बना है। सिंपली उस पर क्लिक करना है। Then आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स के नाम से, उस पर क्लिक करना है। और सबसे पहला काम आपको करना है कि रीसेट का एक बटन देखने को मिलेगा, आपको रीसेट पर क्लिक करके रीसेट कर देना है, ठीक है। उसके बाद new apn का बटन मिलेगा, आपको new apn पे क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पे एक नेम का ऑप्शन मिलता है, नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है vi max boat. अब vi का कैपिटल में होगा पूरा का पूरा vi, उसके बाद मैक्स जो होगा मैक्स का एम कैपिटल में होगा, स्पेस लगा करके बोट देना है, बोट का भी बी कैपिटल में होगा। देख सकते हो डिस्प्ले पे कैसे लिखा हुआ है, वैसे ही सिंपली लिखना है। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि क्या ऐसे लिखना ज़रूरी होता है, तो जी हाँ ज़रूरी होता है। अगर आप यहाँ पे जो मैं बताऊँगा उसको नहीं टाइप करते हो तो हो सकता है कि आपका internet बहुत ही स्लो चले। तो आपको जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही आपको टाइप करना है। आपको vi max boat लिख के ओके कर देना है, नेम में ये सेव हो जाएगा। अब यहाँ पे मिलता है apn, apn पे क्लिक करके यहाँ पे आपको ट्रिपल डब्लू स्मॉल लेटर में लगा देना है। स्मॉल लेटर में डब्लू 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 लिख के इसको apn में सेव कर देना है ओके के बटन पे क्लिक करके। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यूजर नेम, आपको यूजर नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है स्पीड बोट डॉट मैक्स। क्या लिखना है आपको? स्पीड बोट डॉट मैक्स। अब जैसे लिखा हुआ है डिस्प्ले पे आपको देखने को मिल रहा होगा वैसे ही आपको सिंपली लिखना है, कुछ भी गलत नहीं करना है, नहीं तो आपका जो स्पीड है उतना नहीं मिल पाएगा। उसके बाद इसको कर देना है सेव यूजर नेम में। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्वर। सर्वर पर यहाँ पे आपको क्या लिखना है W W W dot Google dot com. अब यहाँ पे डब्लू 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 जो होगा वो स्मॉल लेटर में रहेगा, गूगल का जी खाली जो है वो कैपिटल में रहेगा, बाकी सब स्मॉल लेटर में रहेगा। तो आपको डिस्प्ले पे देखने को मिल रहा है, उसी प्रकार से आपको अपने फ़ोन में भी टाइप करके सेट कर देना है। तो ओके के बटन पे क्लिक करेंगे, ये सर्वर ऐड हो गया। अब यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा आपको ऑथेंटिकेशन टाइप, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे पैप और चैप फोर्थ नंबर पे मिलता है, उसको आपको सिलेक्ट कर देना है, ये अपने आप सिलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे एक apn टाइप का ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्मॉल लेटर में आपको लिखना है डिफॉल्ट कॉमा SUPL। क्या लिखना है आपको? डिफॉल्ट कॉमा SUPL। आपको डिफॉल्ट कॉमा SUPL लिख के इसको सेव कर देना है, स्मॉल लेटर में रहेगा, ठीक है। apn प्रोटोकॉल पे क्लिक करके IPv4 slash IPv6, APN roaming protocol पे क्लिक करके IPv4 slash IPv6, अब यहाँ पे बियरर का एक ऑप्शन मिलता है, आपको बियरर पे क्लिक करना है और सबसे पहला अनस्पेसिफाइड को अनटिक कर देना, वो पहले से सेलेक्ट रहता है उसको अनसेलेक्ट करना है। और यहाँ पे एल टी ई से लेकर के जी पी आर एस तक आपको सिलेक्ट कर देना है, जो होगा L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G और एक जी पी आर एस, इतना आपको सिलेक्ट कर देना है। और फिर आपको यहाँ पे ओके के बटन पे क्लिक करके इसको सेव कर देना है, ठीक है। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि क्या मेरे फ़ोन में एक ही बियरर सिलेक्ट हो रहा है तो मैं कौन सा करूँ, तो वहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, एक एल टी ई ऑप्शन मिलेगा आपको, एल टी ई को सिलेक्ट करके ओके दबा देना है, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे मोर के बटन पे क्लिक करके इसको सेव कर देना है। हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ और प्रकार से सेव हो, आपको सिंपली सेव कर देना है और उस apn को जो आपने बनाया है मैक्स बोर्ड वाला, वी आई मैक्स बोर्ड वाला, उस पर क्लिक करके उसको अप्लाई कर देना है। और अपने vi के sim पे देख सकते हो कितना ज़्यादा आपको फास्ट internet देखने को मिल रहा है। दोस्तों नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि आपके vi के sim पे ये apn कितना ज़्यादा वर्क कर रहा है, क्योंकि मैं उसी आधार पे और भी ज़्यादा आगे वीडियो लाता हूँ जो आपके लिए सक्सेसफुली वर्केड हो। मैं ये नहीं चाहता कि कोई भी वीडियो बना करके अपलोड कर दूँ जिससे आपका भी टाइम ख़राब हो और मेरा भी टाइम ख़राब हो। तो आप नीचे कमेंट करके जोर से बताइएगा, वीडियो को लाइक जोर से कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए ताकि आगे का वीडियो भी देखने को मिलेगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।